excel में अभी तक हम कुछ चीज़ें कर चुके हैं। अभी समझ लें आज रिवीजन भी हो जाएगी उन चीज़ों की और कुछ हम नई चीज़ें भी सीखेंगे आज, ठीक है। तो ये एक मैंने शीट बना ली है, वन टू थ्री, यहाँ मुख्तलिफ नाम लिख लेते हैं, ठीक है, रऊफ़, उमर, अली, ठीक है। अब ये समझ लें हमारे पास कुछ स्टूडेंट्स हैं, उनका हमने यहाँ पर फ़ी का बनाना है मुख्तलिफ मंथ्स की ना। तो यहाँ ये मैंने माउस से इनको सिलेक्ट कर लिया और यहाँ से मैं इनको, ये देखिए ये मर्ज एंड सेंटर हो गया, ठीक है। तो इसके सेंटर में मैं लिख लूँगा ये, यानी कि फ़ी वाउचर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है, स्टूडेंट्स। यहाँ आप मतलब किसी भी चीज़ का बना सकते हो, ठीक है। तो अब या इसी में सीख लें। अब देखो मैं चाहता हूँ कि जो स्टूडेंट्स हैं ना वो नीचे आए, तो आल्ट दबा के एंटर दबाएंगे तो ये नीचे आ गए, ठीक है। तो इस तरह ये आप इसमें थोड़ी बहुत क्या कर सकते हो, इसको फॉर्मेटिंग कहा जाता है। उसके बाद इधर क्लिक करें, वापस आएँ, इसका मैं यहाँ से कलर भी, ये फॉर्मेटिंग साथ साथ देखते जाएं। उसके अलावा जो लिखा हुआ है मैं उसको बोल्ड करना चाहता हूँ, तो यहाँ से थोड़ा बड़ा हो जाएगा, बोल्ड भी कर सकते हैं, अटैलिक भी कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपने साथ साथ सीखते जाना है। इसके अलावा मैं चाहता हूँ ये सेंटर में आ जाए, तो ये देखें ज़रा सेंटर में आ गया। अब मतलब ये यहाँ हमने सम भी लगाना है और दूसरा जो है ना वो subtraction भी सीखेंगे भी हम। तो समझ लें इसकी फ़ीस आ गई बारह सौ, अगले मंथ की फिर बारह सौ, और उमर की फ़ीस आ गई पंद्रह सौ और अली की आ गई दो हज़ार, ठीक है। अब मैं इसको करता हूँ कंट्रोल सी और सेम कंट्रोल वी आगे कॉपी कर देता हूँ, ठीक है। कंट्रोल सी कंट्रोल वी, वापस आएंगे दोबारा control C control V control V control V control V control C control V control V control V control V, ठीक है। यहाँ मैं टोटल, अब इसी तरह पूरे साल का बनाया जा सकता है किसी भी चीज़ का। अब यहाँ मसलन किसी की पे भी हो सकती है, आप किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं और आपको एक पे का बनाना है कि यानी तनख्वाह कितनी जनवरी में कितनी गई, फरवरी में कितनी गई वगैरह, ऐसे पूरे साल का बनाया। ये एग्जांपल के लिए ना ज़रा छोटा बनाया जा रहा है, ठीक है। तो अब टोटल करने के लिए हम इक्वल दबाएंगे, सम लिखेंगे एस यू एम, शिफ्ट के साथ ये गोल ब्रैकेट ले लेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक हमने करना है। तो ये सिलेक्ट करेंगे, डबल कोटेशन डाल के ये लास्ट वाला सिलेक्ट करके ब्रैकेट बंद करेंगे और इक्वल दबा देंगे, ठीक है। और यहाँ से इसको खींचेंगे और नीचे ले आएंगे, ठीक है। कंट्रोल जी से मैं इसको ख़त्म करता हूँ, समझ आ गई ना आपको। अब नीचे से देखें, इक्वल टू सम ब्रैकेट शुरू, एक तरीका वो हो गया, यानी कि ये सिलेक्ट करेंगे, दो डॉट्स डालेंगे और फिर ये लास्ट वाली, ठीक है, ब्रैकेट बंद करके इक्वल, ठीक है। ऐसे मैंने ऊपर किया। अब मैंने क्या किया था, ऊपर से नीचे खींचा था, अब नीचे से ऊपर भी खींचा जा सकता है, काम वही होता है, ठीक है। इसी तरह दोबारा देखें, S U M sum bracket शुरू, यहाँ से ऐसे माउस से ऐसे भी सिलेक्शन की जा सकती है, ठीक है। अच्छा, इसमें उसने ये टोटल वाली वैल्यू भी डाल दी है, ये हम निकाल लेते हैं, इक्वल टू सम ब्रैकेट शुरू, जनवरी फरवरी मार्च और मई तक, अप्रैल मई, ब्रैकेट बंद इक्वल, और इसको यहाँ से पकड़ेंगे तो ये बाकियों के ऊपर खुद ब खुद क्या लगा देगा, ये लगा देगा, ठीक है। इसी तरह हम equal to S U M sum, अच्छा ये देखो, इसको मैं काटता हूँ, इनको सिलेक्ट करके ऐसे एक खाना ज़्यादा सिलेक्ट करना है, यहाँ पर ऑटो सम भी होता है, यहाँ से ऑटो सम भी हम कर सकते हैं इसको, ठीक है जी। आई होप आपको यहाँ तक चीज़ें समझ आ रही होंगी। तो आगे देखें, आ, चलो तो यहाँ तक हमने क्या सीख लिया जी, ये सम करना। इसके अलावा यहाँ आप अलहदा से बना सकते हो, मतलब मर्ज एंड सेंटर में करता हूँ, टोटल फाइव मंथ्स मंथ्स रिसीव, ठीक है, इक्वल टू, तो टोटल फाइव मंथ्स की जो रिसीविंग है उसको हम इकट्ठा भी कर सकते हैं, यहाँ पर मर्ज एंड सेंटर कर लेते हैं, इक्वल टू सम ब्रैकेट शुरू। अब टोटल ये तीन, यानी ये जो पाँच मंथ की फ़ीस है ना तीन बच्चों की, उसको मैं ऐसे टोटल भी कर सकता हूँ, ठीक है। यानी हमारे पास अभी तक तेईस हज़ार पाँच सौ रुपया आ चुका है स्टूडेंट्स का, ठीक है। ये सम तो वैसे आप आ, सीख चुके हो पहले ही। इसके अलावा आप ऐसे भी सम कर सकते हो कि मुझे यानी जनवरी और फरवरी का सिर्फ चाहिए, ठीक है, मुझे सिर्फ जनवरी और फरवरी का चाहिए सम, तो उसका तरीका क्या होगा, आ, ये देखिए मैं लिखता हूँ सम ब्रैकेट शुरू, ये देखें यहाँ से यहाँ तक, ये आगे जनवरी की, आगे मैं लगाऊंगा कोमा और फिर फरवरी की सिलेक्ट करके ये ब्रैकेट बंद और ये ये सिर्फ जनवरी और फरवरी, ऐसी किसी भी, ये देखिए एग्जांपल होती है, आगे आप उसको जिस मर्ज़ी पे लगा सकते हो, यानी हाली फरवरी की निकालो, हाली मार्च की, अप्रैल मई की और जनवरी मई की निकाल लो, ठीक है। जब ये आप प्रैक्टिकल जॉब्स करोगे वहाँ मुख्तलिफ यानी ज़रूरत पड़ती रहती हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं जी subtraction, subtraction तो यहाँ मैं चलें इन दो को करता हूँ सिलेक्ट subtraction. Subtraction के लिए यहाँ हम एक बना लेते हैं सीरियल नंबर, नेम, उसके बाद टोटल पेमेंट, उसके बाद एक्सपेंस और सेविंग। वन टू थ्री कितना भी हो सकता है ये, ठीक है। नेम रऊफ, उमर, अली, हमजा। समझें टोटल पे जो है ना रऊफ को मिली है जी एक लाख, अली को मिली पचास हज़ार, ये पाँच लाख हो गया, तीस हज़ार, साठ हज़ार, ठीक है। और इसने जो एक्सपेंस कर लिए हैं यानी एक माह में समझ लें वो आगे फोर्टी थाउजेंड, उमर के एक्सपेंस आगे फिफ्टीन थाउजेंड और इसके आगे फोर्टी, टेन थाउजेंड और इसके आगे थर्टी फाइव थाउजेंड। अब देखें सेविंग कैसे हम निकालेंगे। उसके लिए देखिए इसके लिए थोड़ा बहुत आपका मैथ भी अच्छा होना चाहिए। Subtraction लगाना है तो इसको सिलेक्ट करेंगे और माइनस एक्सपेंस को टोटल पे में से एक्सपेंस माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगी, सेविंग आ जाएगी, ठीक है जी। ऐसे ही इसको पकड़ेंगे और यहाँ पर आके इसका सबका निकल जाएगा, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर हम टोटल पे निकाल सकते हैं, टोटल पे, ठीक है। इसका कलर चेंज कर लेते हैं, टोटल पे, टोटल पे यहाँ से आ जाएगी हमारी टोटल पे। अब देखो इक्वल टू sum, sum के फार्मूले से टोटल होता है ना, ठीक है। अब ये सारा यानी इन सब की टोटल पे जो है ना वो हम निकालने लगे। तो यहाँ से ये, ये इन सब की क्या आ गई है, टोटल पे आ गई है। ऐसे ही टोटल एक्सपेंस का हम बना सकते हैं, टोटल एक्सपेंस।
टोटल एक्सपेंस तो इक्वल टू सम ब्रैकेट शुरू। अब ये सारे एक्सपेंस हैं, ठीक है। इसी तरह हम इनकी टोटल सेविंग बना सकते हैं। Total saving, total saving equal to sum bracket शुरू, ये सारी सेविंग है। देखो यहाँ मैंने ये इतनी तीन स्टूडेंट्स ले लिए हैं। आप ऐसे ही मतलब क्या कर सकते हो, एक्सपेंस की लहदा बना सकते हो। हो सकता है ज़्यादा एक्सपेंस हो, हो सकता है ज़्यादा पे के डिफरेंट सोर्सेज मतलब हो सकते हैं, ठीक है ना। मतलब यहाँ से आप कह रहे हो कि कार के रेंट से आ रहा है, यहाँ पर आप लिख सकते हो कि कोई आपकी जगह है वहाँ से कोई फसल वगैरह हो रही है, कोई आप सर्विस दे रहे हो, कोई ऑनलाइन काम कर रहे हो, कुछ भी। यानी भाई यहाँ पर मेन चीज़ यहाँ आपने क्या सीखी, हाँ सब्ट्रैक्ट करना। वो कैसे, सिंपल, पहली वैल्यू लेंगे माइनस उसके आगे वाली कर देंगे, ठीक है। आगे आ गया जी हमारा subtraction, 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 subtraction और डिवाइड। subtraction हमने कर लिया है। अब देखें division, तकसीम हम कैसे करते हैं। अब जो आपने अक्सर देखा होगा जो installments पे चीज़ें होती हैं ना, तो उनका आपने ये वोचर इस तरह का देखा होगा, ठीक है। अब मसलन ये वन टू थ्री और इन तीनों को ऐसे इकट्ठा सेलेक्ट करें और ये आ गया पाँच तक, ठीक है। अब समझ लो ये है बाइक, बाइक की installment है, बाइक आ गई, कार आ गई, फ्रिज आ गई और ये आ गया चेयर्स मशीन, ठीक है। ये समझ लें एक installment का बिजनेस है। इसी तरह आप फीस का भी इस पे बना सकते हो किसी बच्चे के installments, किसी भी चीज़ की installments जो है ना वो आप इसको सेम मेथड से बना सकते हो। मतलब बाइक जो है ना वो है तीन लाख की, कार है जी तीस लाख की, फ्रिज है जी एक लाख की। ये इंस्टॉलमेंट का समझ लें कोई बिजनेस जिसमें हमने division सीखनी है। चेयर का सेट है जी फिफ्टी फाइव थाउजेंड, मशीन है जी थर्टी थाउजेंड, ठीक है। अब देखें कैसे करेंगे। अब मसलन किसी ने लेना है, इक्वल दबाएंगे, अब ये आ जाएगी टोटल, इसको सिलेक्ट करेंगे, डिवाइड के लिए ये हमारा एक साइन होता है आपके कीबोर्ड के ऊपर ना। अब मतलब इसने ऊपर लिखा हुआ है पाँच मंथ के installments पे लेना है, तो डिवाइडेड बाय फाइव करके इक्वल दबा देंगे। यानी अगर उसने जो बाइक है तीन लाख की पाँच हज़ार पर मंथ पे लेनी है तो उसको महीने में के कितने देने पड़ेंगे, साठ हज़ार। अगर छः माह पे लेनी है तो ये रकम डिवाइडेड बाय छः यानी जितने मंथ्स होंगे पचास हज़ार देना पड़ेगा। अगर उसने सात माह पे लेनी है equal to total divided by seven इतने देने पड़ेंगे, equal to total divided by eight आठ माह की तो इतने देने पड़ेंगे। अगर नौ माह के installments पे लेनी है तो ये डिवाइडेड बाय नाइन तैंतीस हज़ार देना पड़ेगा। और अगर एक साल की इंस्टॉलमेंट पे लेनी है यानी बारह मंथ बनते हैं ना, तो equal to total divided by जैसे ये आ गया पच्चीस हज़ार देना पड़ेगा अगर एक साल के installments पे लेनी है तो। वैसे तो वो ज़्यादा रेट कर देते हैं जब ज़्यादा, लेकिन मेन चीज़ हमने यहाँ division सीखनी है। अब जैसे बाकियों में हम सीखते आए हैं, ठीक है, तो उसी तरह हम इसका क्या कर सकते हैं। चलो पहले तो कलर इसका चेंज कर देते हैं थोड़ा। इसको पकड़ के खींचेंगे तो बाकी सबका खुद बहुत क्या आएगा, निकलता जाएगा, ठीक है। एक का निकाल के बाकी खींचते जाएं तो खुद बहुत निकलते जाएंगे। तो अभी तक हमने sum सीख लिया, subtraction सीख लिया और यहाँ पर ये तकसीम भी सीख ली। उसके अलावा cut, कॉपी, पेस्ट, ये सारी चीज़ें आप पहले ही सीख चुके हो। जो लिखा हुआ है उसको कलर करना, फॉर्मेट करना, डाटे का साइज़ बड़ा करना वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें हम क्या सीख चुके हैं। उसके अलावा अगर हम बना बनाया कोई बॉर्डर लेना चाहते हैं, अब ये देखो ये जो लिखा हुआ है मैं चाहता हूँ ये सेंटर में आ जाए, तो यहाँ से हमने होम पे आ जाना है और ये देखें सेंटर में यहाँ से ये आ, अगर बना बनाया बॉर्डर लगाना है तो इसको हम यहाँ से क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे और यहाँ जाएंगे फॉर्मेट एज टेबल, ठीक है। ये देखें बने बनाए स्टाइल भी मौजूद है यहाँ पर, तो यहाँ से बना बनाया स्टाइल भी लगाया जा सकता है। तो ये थी जी अभी तक जो हम सीख चुके हैं। रो कॉलम क्या होता है, ठीक है, इधर से ये कॉलम होती है, इधर से रो होता है और दोनों को मिलाएं तो ये सेल बन जाता है। और जिस भी सेल पे सिलेक्ट करें यहाँ पर उसका नाम आ जाता है। ये देखें एज फिफ्टी लिखा हुआ है।
ठीक है, और इसको स्प्रेडशीट कहा जाता है और इसको बॉक्स भी कहते हैं यहाँ, जिस भी, जहाँ भी आप सेलेक्ट करते हो, क्लिक करते हो। तो उसके अलावा जो हम डाटा लिखते हैं, जो कॉलम बनाते हैं, उसको यहाँ से मैनुअली बड़ा छोटा कर सकते हैं और डबल क्लिक करके ऑटो एडजस्ट भी इसमें ऑप्शन मौजूद होती है, ठीक है ना। ये देखें बहुत एडजस्ट कर लिया उसने। उसके अलावा अगर हम इसको कंट्रोल पी करें तो प्रिंट इसका ले सकते हैं। अब ये देखें क्या क्या चीज़ हमें नज़र आ रही है, नीचे पेज वन टू सिक्स लिखा हुआ है, यहाँ से हम इसके अगले पेज भी देख देख सकते हैं। अब अगर आप गौर करो तो इसमें ना हमें बॉर्डर शॉर्डर सिर्फ इस पे नज़र आ रहा है, बाकियों पे नहीं नज़र आ रहा। तो प्रिंट करने से पहले हमें इसके ऊपर बॉर्डर भी यहाँ से बैक आ जाएंगे, बॉर्डर भी आपने लगा लेना है। इसके अलावा न्यू रो अगर हमने ऐड करनी हो यहाँ दरमियान में तो यहाँ हमने राइट क्लिक करना होता है और इंसर्ट करेंगे तो ठीक है न्यू। और अगर इसको डिलीट करना हो राइट क्लिक करके ऐसे ही जैसे इंसर्ट किया ऐसे ही डिलीट भी की जा सकती है। कॉपी के लिए कंट्रोल सी होता है। उसके अलावा हमने दो या तीन बॉक्सेस को मिलाना हो तो मर्ज एंड सेंटर होता है उसके लिए। उसके अलावा ये बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, बोल्ड मोटा करने के लिए, इटैलिक राइटिंग को थोड़ा चेंज करने के लिए। इसके अलावा ये देखें यहाँ जो लिखा हुआ है, मैं अगर इसको थोड़ा आ, किसी और स्टाइल में लिखना चाहूँ तो ये देखें यहाँ से ये मुख्तलिफ एंगल दिए गए हैं इसके, तो यहाँ से ये चीज़ें भी आप अप्लाई अपने मतलब डाटा के लिहाज से देखेंगे ना आपका डाटा किस तरह का है, उसके लिहाज से इसको आप चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। ये देखें उसके अलावा ठीक है आप जो अगर प्रिंट में बॉर्डर लाना चाहते हैं तो फिर वहाँ उसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आके आप उसको बॉर्डर भी लगा सकते हो। ऑटोमेटिक बॉर्डर फॉर्मेट में से लगाया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ तक था जी sum, division, subtraction, formatting text और बेसिक चीज़ें इसकी, ठीक है जी। अल्लाह हाफिज़।